मैं तीस साल का हूँ और Nainital Uttarakhand से हूँ। सर, मेरी कुछ समस्या है जो मैं आपके साथ बांटना चाहता हूँ। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप मेरी सहायता करेंगे। सर, मैं कोचिंग में पढ़ाता हूँ और इन दिनों अपने भविष्य को लेकर बहुत चिंतित रहता हूँ। मुझे बेचैनी सी हो रही है और मैं अपने से विश्वास खोता जा रहा हूँ। कुछ दिन पहले मेरा ब्लड प्रेशर भी बढ़ गया था। कॉन्फिडेंस की कमी की वजह से मेरी दिल की धड़कन भी तेज़ हो जाती है। जब मैं डॉक्टर के पास जाता हूँ तो वे कहते हैं कि चिंता मत करो, लेकिन मैं ऐसा नहीं कर पाता। आप प्लीज़ मेरी हेल्प करें ताकि मैं ठीक हो सकूँ। इन दिनों मुझे बोलने में बहुत तकलीफ़ होती है और र तथा य जैसे अक्षरों को बोलने में बड़ी दिक्कत आती है। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप मेरी समस्या समझेंगे। सर, मैं जानता हूँ कि इस समस्या का समाधान मेरे भीतर ही है, फिर भी।
चलो, आपकी एक बात के लिए तो तारीफ करनी होगी कि आप इतना तो समझते हैं कि आपकी समस्या का समाधान आप ही के भीतर छिपा हुआ है, और ये बहुत बड़ी बात है। यहाँ पर कोई मनुष्य यह समझने को तैयार ही नहीं है कि उसकी जो भी समस्या है उसका समाधान सिर्फ उसके मन की गहराइयों में छिपा हुआ है, वहीं मौजूद है। वो बाहर कुछ भी कर ले, कितना भी कर ले, वो अपने जीवन की एक समस्या सॉल्व नहीं कर सकता है। अब जहां तक आपकी समस्या का सवाल है तो आपको यह समस्या पहले नहीं थी, ये बड़ी ताजी ताजी आपने पकड़ी है और आपकी जो समस्या है उसके मूल में है भविष्य की चिंता। जब तक आप भविष्य की तरफ बहुत ज़्यादा नहीं देख रहे थे, आपका जीवन स्मूथली जा रहा था, लेकिन पता नहीं क्यों, किस कारण से आपके मन ने भविष्य के बाबत सोचना कुछ ज़्यादा ही शुरू कर दिया है। और भविष्य चीज ही ऐसी है कि सक्षम से सक्षम व्यक्ति, धनवान से धनवान व्यक्ति और ताकतवर से ताकतवर व्यक्ति भी यदि सोचेगा, भविष्य की सोचेगा तो कॉन्फिडेंस खो देगा, चिंता पकड़ेगा, परेशान होगा। और जैसे आप कह रहे हैं कि स को र, र को स, म को ट, वो होगा।
ये ऑटोमेटिक है, ये चिंता का परिणाम है और कोई इससे बच नहीं सकता। भविष्य चीज ही ऐसी है कि जितना मनुष्य उसकी तरफ झांकता है, डरता है, डरता है तो चिंता पकड़ता है, चिंता पकड़ता है तो कॉन्फिडेंस चला जाता है, और कॉन्फिडेंस चले जाने के बाद परफॉर्म नहीं कर पाता है। और एक बार जो इस कुचक्र में फंस जाता है उसका भविष्य बिगड़ता चला जाता है। सो भविष्य के मामले में जीवन का और मन का एक पक्का सिद्धांत है कि अवॉइड एंड रूल। भविष्य को पूरी तरह से अवॉइड करो और आने वाले भविष्य पे शासन करो। सो आपके जीवन में आप पहले भी coaching class में पढ़ा रहे थे पर खुश थे, आज भी आप coaching class में पढ़ा रहे हैं पर दुखी हैं, टेंशन में हैं और आत्मविश्वास खो चुके हैं। परिवर्तन जीवन में नहीं आया है, परिवर्तन मन के भीतर आया है, और वो सिर्फ इतना सा कि आपको भविष्य की चिंता पकड़ने लगी है, बस उसे दूर करो। जब इतने साल निकल गए तो बचे हुए और निकल जाएंगे, है ना। भविष्य की चिंता छोड़ते ही आप तुरंत प्रसन्न हो जाएंगे, अपना खोया कॉन्फिडेंस वापस पा लेंगे और फिर र को त, त को म निकलना भी तात्कालिक बंद हो जाएगा। सो उम्मीद है आप मेरी बात समझ गए होंगे। Thank you very much.
Hey, I am the mind, most notorious and complicated, but at the same time, much more powerful than the brain. Trust me, once I'm set, all set. Then, no failures, no frustrations. To unleash my magic, grab your copy of I Am the Mind by Deep Trivedi.
Available in English, Hindi, Marathi and Gujarati at atmanestore.com. Also at all leading bookstores and e-commerce sites.
साथ ही जीवन से संबंधित विभिन्न विषयों पर उनके द्वारा दिए गए लेक्चर्स व वर्कशॉप्स एपिक चैनल पर देखें हर रविवार सुबह 10 बजे तथा हर शनिवार रात 11 बजे।